सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों एंड आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला दोस्तों कि आप यदि बैंक ऑफ इंडिया में अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं अगस्त महीने में, तो फिर अगस्त महीने में आपको क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगस्त महीने में आखिर बैंक ऑफ इंडिया ने अपने ग्राहकों के लिए क्या अपडेट लेकर के आया है। दोस्तों सारा कुछ आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला। सो आपको करना है क्या, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। दोस्तों आप यदि इस वीडियो को फुल वॉच करते हैं तो मैं आप लोग को दावे के साथ कहता हूं कि आप बैंक ऑफ इंडिया में अपने रुपये के इन्वेस्ट करके अगस्त महीने में आप एक अच्छा खासा रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल कर सकते हो। सो दोस्तों एंड आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो, जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें। दोस्तों आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे बैंक ऑफ इंडिया का ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया हूँ। दोस्तों सो आपको करना है क्या, आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं for deposit of less than R S three crore revise W E F तीस छः दो हज़ार चौबीस, यानी कि दोस्तों तीस जून 2024 को एफ डी में रिवाइज किया है और अभी तक कोई अपडेट नहीं आया। तो दोस्तों हो सकता है अगस्त महीने में बैंक ऑफ इंडिया ने अपने ग्राहकों के लिए कुछ अपडेट लेकर के आएगा। सो दोस्तों आप देख सकते हैं अभी यदि आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो फिर सात दिन से चौदह दिन यदि आप fixed deposit कराते हैं या पंद्रह दिन पंद्रह दिन से तीस दिन का fixed deposit कराते हैं या फिर आप इकतीस दिन से लेकर के पैंतालीस दिन का fixed deposit कराते हैं तो three point zero zero percent general public को and four point fifty percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ, आप यदि छियालीस दिन से लेकर के नब्बे दिन का fixed deposit कराते हैं या फिर इक्यानवे दिन से लेकर के एक सौ उनासी दिन का fixed deposit कराते हैं तो four point fifty percent rate of interest general public को मिलेगा and six point zero zero percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे आप यदि मान लीजिए एक सौ अस्सी दिन से लेकर के दो सौ दस दिन का fixed deposit कराते हैं तो जनरल पब्लिक को मिलेगा five point fifty percent and senior citizen को मिलेगा six point twenty five percent. So दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे आप यदि मान लीजिए दो सौ सत्तर दिन से लेकर के एक साल का fixed deposit कराते हैं बैंक ऑफ इंडिया में, तो बैंक ऑफ इंडिया का तरफ से दोस्तों five point seventy five percent general public को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा and six point fifty percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि बैंक ऑफ इंडिया का स्पेशल एफडी प्लान है ऑन ईयर्स का। दोस्तों आप देख सकते हैं आप यदि बैंक ऑफ इंडिया में ऑन ईयर्स यानी कि स्पेशल एफडी प्लान में आप अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं तो six point eighty percent rate of interest general public को मिलेगा and seven point twenty five percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा।
सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे above one years less than two years, यानी कि दोस्तों आप यदि एक साल से लेकर के दो साल का fixed deposit कराते हैं तो six point eighty percent rate of interest general public को मिलेगा and six point seventy five percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, आप यदि छः सौ छियासठ दिन का जो स्पेशल एफडी प्लान है इसमें यदि आप अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं तो seven point thirty percent rate of interest general public को मिलेगा and six point and six point seventy five percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड उसको नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ लास्ट में जो कि है आठ साल से लेकर के दस साल तक। दोस्तों आप यदि आठ साल से लेकर के दस साल का fixed deposit कराते हैं बैंक ऑफ इंडिया में तो six point zero zero percent rate of interest general public को मिलेगा and six point zero zero percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। यानी कि दोस्तों दोनों को यहाँ पे सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। सो दोस्तों एंड यहाँ पे मैं बात करता हूँ सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सिक्स डे का जो स्पेशल एफडी प्लान। दोस्तों आप यदि सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सिक्स डे का स्पेशल एफडी प्लान में आप अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं तो seven point thirty percent rate of interest general public को मिलेगा और आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो फिर आपको seven point eighty percent rate of interest मिलेगा और आप यदि सुपर सीनियर सिटीजन हो तो फिर आपको उस टाइम दोस्तों seven point ninety five percent rate of interest मिलेगा। तो दोस्तों आप यदि मान लीजिए एक लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं बैंक ऑफ इंडिया में और आप यदि जनरल पब्लिक हो, चाहे आप यदि सीनियर सिटीजन हो चाहे आप सुपर सीनियर सिटीजन हो, तो आपको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो यहाँ पे मैं एफडी का कैलकुलेटर ओपन करता हूँ और एफडी का कैलकुलेटर ओपन करके आप लोग को दिखा देता हूँ। सो दोस्तों एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे एक लाख रुपया लिख दिया हूँ। और दोस्तों एक लाख रुपया लिखने के बाद दोस्तों आप यदि जनरल पब्लिक हो तो आपको seven point thirty percent rate of interest मिलेगा। तो यहाँ पे मैं सेवन पॉइंट थर्टी परसेंट लिख दिया हूँ। सेवन पॉइंट थर्टी परसेंट लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं कैलकुलेटर में क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों कैलकुलेटर में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपका प्रिंसिपल अमाउंट है एक लाख रुपया, लेकिन दोस्तों आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा एक लाख चौदह हज़ार एक सौ दस रुपया तिहत्तर पैसा। यानी कि दोस्तों आप देख सकते हैं आप यदि बैंक ऑफ इंडिया में अपने रुपया के इन्वेस्ट करते हैं और आप यदि जनरल पब्लिक हो तो आपको चौदह हज़ार एक सौ दस रुपया तिहत्तर पैसा आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड ये हो गया आपका जनरल पब्लिक के लिए। और मान लीजिए आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो यहाँ पे मिलेगा सेवन पॉइंट एटी परसेंट। तो दोस्तों सेवन पॉइंट एटी परसेंट लिख देता हूँ। सेवन पॉइंट एटी परसेंट लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं कैलकुलेटर में क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों कैलकुलेटर में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपका प्रिंसिपल अमाउंट है एक लाख रुपया और आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा एक लाख पंद्रह हज़ार एक सौ सैंतीस रुपया एक पैसा। यानी कि दोस्तों बैंक जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा है वो यहाँ पे आपको दे रहा है पंद्रह हज़ार एक सौ सैंतीस रुपया एक पैसा। दोस्तों आप देख सकते हैं आप यदि सीनियर सिटीजन हो या तो फिर आपका घर में यदि कोई सीनियर सिटीजन हो और उसके नाम से यदि आप अपने रुपये के इन्वेस्ट कराते हैं तो पंद्रह हज़ार एक सौ सैंतीस रुपया एक पैसा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड आई होप आज की इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आप लोग को समझाना चाहता था सो आप लोग को समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक comment शेयर करना, साथ ही साथ अभी तक तो जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू वीडियो के साथ, कुछ न्यू जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाबा, जय हिंद, वंदे मातरम।